तो लास्ट लेक्चर के अंदर हमने बेसिक्स ऑफ networking डन कर लिया है। सो टुडे आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Network Devices के बारे में, क्योंकि अभी अभी हमारा बेसिक्स चल रहा है। CCNA स्टार्ट करने से पहले हमने बेसिक की क्लासेस स्टार्ट की हुई हैं। तो अगर आपने CCNA करना है अभी आया, आपके दोस्त अभी करना चाहते हैं तो उनको बता दो बेसिक चल रहा है अभी। तो स्टार्ट करते हैं जी पहले Network Devices के साथ, क्योंकि रिकॉर्डिंग मैंने ऑलरेडी स्टार्ट कर दी हुई है। और Network Devices बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, इवन वो डिवाइसेस भी ज़्यादा ज़रूरी हैं जो हमने ऑलरेडी पहले वो किए हुए हैं, चाहे पढ़े भी हुए हैं हमने, और जो इस मार्केट से आउट भी हो चुके हैं वो डिवाइसेस जानने भी ज़रूरी है। ठीक है, तो Network Devices के लिए इसका थोड़ा फॉन्ट साइज हम बड़ा कर देते हैं आपके लिए। तो कौन कौन से Network Devices हैं ऑलरेडी हमें पता है, लेकिन कुछ डिवाइस मार्केट से आउट हो चुके हैं। जैसे आपने हब का नाम सुना होगा ना, हब भी एक डिवाइस था, उसके बाद में ब्रिज नाम का डिवाइस था, ठीक है, स्विच तो अभी भी यूज हो रहा है, स्विच नाम का डिवाइस था, राउटर नाम के डिवाइसेस थे। उसके बाद में रिपीटर आपने सुने हैं, रिपीटर के साथ वो भी सुना होगा एम्पलीफायर, ये सेम ही होता है, ठीक है, एम्पलीफायर और रिपीटर, मतलब वैसे रिपीटर देखने में अलग होता है, ये मैं बताऊंगा कहाँ पे यूज होता है। और Network Devices के अंदर हमने वर्क स्टेशन हमने पढ़ लिया था, जैसे सर्वर, एक स्टूडेंट का क्वेश्चन आया था लास्ट उसके अंदर आ, कि सर कंप्यूटर और सर्वर में मेन डिफरेंस क्या है, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। सर्वर एक तरीके का कंप्यूटर ही है, बस सर्वर मैनेज करता है, ठीक है, तो वो हम डिस्कस करेंगे। उसके अलावा एक हार्डवेयर डिवाइसेस होते हैं हमारे कुछ लेयर वन के लिए, क्योंकि सभी की ऐसा नहीं है कि सभी की जॉब डायरेक्टली राउटर और स्विच कॉन्फ़िगर करने के लिए लग जाती है। जब आप किसी भी कंपनी के अंदर जॉब ट्राई करते हो तो उसके अंदर जॉब लेवल होते हैं, layer one job level, layer two job, layer three job. तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हम मिस करते हैं वो है क्वेश्चन केबल्स। केबल्स भी नेटवर्क डिवाइस है, केबल के अंदर कौन कौन सी केबल्स आएंगी वो है। उसके अलावा केबल बनाने के जो टूल है उसके लिए मैं वीडियो आपको भेज दूंगा, ठीक है, नहीं तो मैं क्रिम्पिंग टूल यहाँ से ले आऊंगा और आपको बना के भी दिखा दूंगा ऑनलाइन के अंदर। तो आप भी मार्केट से आरजे फोर्टी फाइव कनेक्टर लेके आ सकते हो, ठीक है, एक LAN क्रिम्पिंग टूल लेके आ सकते हो, ठीक है, और एक LAN टेस्टर, ये मैं आपको भेज दूंगा वीडियो डायरेक्ट ही, don't worry about it, ठीक है।
उसके अलावा कुछ बेसिक devices जैसे कि सिक्योरिटी के लिए यूज होते हैं, जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट डिवाइस है फायरवॉल। आपने फायरवॉल कॉन्फ़िगर करनी भी सीखनी है CCNA के अंदर। जिन्होंने ऑलरेडी CCNA की हुई है पहले और वो रिवाइज लेक्चर लगा रहे हैं, ठीक है, उनको बताना चाहता हूँ कि जब आप एसीएल राउटर के ऊपर लगाते हो, एक्सेस कंट्रोल लिस्ट एक टॉपिक आएगा आपको, वो एक तरीके से फायरवॉल का ही काम करता है। तो फायरवॉल भी एक डिवाइस भी है, हार्डवेयर डिवाइस, ठीक है, तो वो हमें सिक्योरिटी के लिए कॉन्फ़िगर करना पड़ता है। उसके अलावा गेटवे नाम का भी एक डिवाइस होता है, और ये सॉफ्टवेयर भी होता है, हार्डवेयर भी होता है, और भी इसके अंदर। बाकी इसके अलावा और भी बहुत सारे devices हैं जो हमें पता होने चाहिए। जैसे कनाडा की अगर मैं बात करूं, अगर आप कनाडा में टेलस या रॉजर्स के through as a layer one engineer job के लिए जाते हो, ठीक है, उसमें आपकी पर मतलब पर आवर्स के हिसाब से सैलरी होती है, मतलब बीस डॉलर या बाईस डॉलर पर आवर से स्टार्ट हो जाती है और वो तीस डॉलर तक होती है। उसके अंदर क्या होता है कि आपको जॉब्स के ऊपर डिपेंड होता है। उसमें क्या करना होता है, आपने रॉजर्स या टेलस के जो वाईफाई Routers होते हैं, ठीक है, आपने वो लोगों के कस्टमर के घर पे जाके इंस्टॉल करने होते हैं। ऐसे ही इंडिया के अंदर जैसे टीपी लिंक वाईफाई राउटर हो गया आपका, या फिर नेट प्लस के वाईफाई राउटर हो गया आपके, तो ये वायरलेस राउटर खुद में एक जॉब प्रोवाइड करता है। क्योंकि देखो घरों में हम सारे वाईफाई ही यूज करते हैं, लेकिन कंपनीज में लीज लाइन यूज करते हैं। तो ये एक devices भी है और इसके ऊपर पूरी एक जॉब भी डिपेंड है, तो वो भी मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ, ठीक है। सूरज ने लिखा है सर इंडिया में सैलरी दे ही नहीं रहे ज्यादा, ठीक है, उसके भी ऑप्शंस हैं सूरज जी। आ, ऐसा है ना कि अलग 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 तरीके की कंपनीज हैं, आप किस कंपनी को अप्रोच कर रहे हो, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं लास्ट कंपनी में एज ए ट्रेनर ही जॉब कर रहा था, तो मैं झूठ नहीं बोलता, तो मैं साठ से सत्तर हजार रुपए तक था, ठीक है। और जो मेरे स्टूडेंट्स पहले के जॉब में लग चुके हैं, कई स्टूडेंट्स सिर्फ और सिर्फ बारह तेरह हजार पर मंथ से भी स्टार्ट हुए हैं, ठीक है, और कई स्टूडेंट सीधे बारह लाख के पैकेज पे भी गए हैं। बाकी जो लास्ट स्टूडेंट ऑस्ट्रेलिया के अंदर प्लेस हुई है उसका तो सत्तर हजार डॉलर का पैकेज है, आई वो इंडिया से ही थी। तो आप किस जगह पे, कौन सी जगह पे जॉब ट्राई कर रहे हो, ये भी मैटर करता है। बट मेन है कि आपके बेसिक स्ट्रांग होने चाहिए। बाकी जब आपके सेशंस कंप्लीट हो जाएंगे, आपको बेसिक नॉलेज कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद में आप किस फील्ड के अंदर जाते हो वो भी देखेंगे, करेंगे इसके ऊपर भी चर्चा। क्वेश्चन एंड आंसर राउंड हमारा थर्सडे को है, उसके अंदर देखते हैं, और आपसे भी क्वेश्चंस पूछूंगा मैं सभी से। ओके, तो ये devices है हमारे पास। एक वायरलेस राउटर के साथ डिवाइस यूज होता है मॉडम। अभी हम बेसिक की ही बात करेंगे।
बिल्कुल। बाकी बाकी एक और चीज मैंने पहले भी कहा कि जूम के अंदर जैसे सूरज ने एवरीवन में मैसेज किया, बाकी तीन स्टूडेंट के मैसेज पर्सनल आ रहे हैं। एवरीवन में मैसेज करो तो वो networking हो जाती है ना, दो या दो से ज्यादा डिवाइस आपस में जुड़ जाते हैं। आप मेरे साथ यूनिकास्ट मैसेज कर रहे हो, ठीक है, मैं चाहता हूँ ब्रॉडकास्ट मैसेज करो। दो स्टूडेंट ने मुझे ये भी मैसेज किया कि सर आप ना यूट्यूब लाइव भी करो, कोई नहीं वो भी करेंगे, ठीक है, तो आपसे करेंगे, आपका सजेशन मुझे बहुत अच्छा लगा। स्टार्ट करते हैं जी हब से। अब जरा हब की साइड पे चलते हैं। हब आपने कल भी क्लास के अंदर सुना है, जैसे वो बोलते हैं कि यहाँ पे networking का हब है, है ना, यहाँ पे टेक्नोलॉजी का हब है। That is hub word क्यों यूज किया गया उसके बारे में बात करते हैं। हब एक ऐसा डिवाइस है which is used to connect multiple devices with each other through cables. ये वायर्ड डिवाइस है, ठीक है, वायर्ड मतलब जिसमें केबल्स लगेंगे। तो हब एक ऐसा डिवाइस है जिसमें दो या दो से ज्यादा डिवाइस आपस में जुड़ेंगे और आपस में काम करेंगे, ठीक है। तो अब इसको थोड़ा सा आ, वो करते हैं, आइडिया देता हूं आपको कि मान लो ये हब है, इस हब के साथ आपको आगे चल के अलग अलग केबल लगानी है, ठीक है। मान लो एक केबल लगा दी, दो केबल लगा दी, ठीक है, प्रैक्टिकल में भी दिखाऊंगा ये, तीन केबल लगा दी, ठीक है। उसके अलावा मैं यहाँ पे पीसीज लगा दिए, बाकी जैसे मर्जी करके लगा लेना, जरूरी नहीं है ऐसे लगाना, ऐसे ही बना देते हैं ना पीसी। सॉरी पीसी थोड़ा टूटा टूटा सा है।
सर इसके स्क्रीन शेयर करो ना।
स्क्रीन ये शेयर, आपको स्क्रीन दिख नहीं रही है?
ना।
आ, बाकी स्टूडेंट्स को तो स्क्रीन अगेन शेयर होगी है ना। अब ये हब की बात है, अब हब के अंदर है तो एक डिवाइस ही, बाकी मैं आज आपको थोड़ा सा आइडिया Cisco Packet Tracer के ऊपर प्रैक्टिकल का भी दूंगा, लेकिन वो बाद की बात है। हब एक ऐसा डिवाइस है जिसमें दो या दो से ज्यादा डिवाइस जुड़ जाते हैं, कंप्यूटर्स जुड़ जाते हैं, ठीक है। और हब हमेशा ब्रॉडकास्ट करता है। कल मैंने लेक्चर में बताया था, लास्ट लेक्चर में, ब्रॉडकास्ट का मतलब ये होता है कि अगर ये यहाँ पे राकेश जी का पीसी है और ये गौरव का पीसी है और ये भारती का पीसी है, या इसके साथ एक और पीसी लगा है, ये गुरप्रीत का पीसी है या राजेश का पीसी है, अगर यहां से राकेश जी ने कोई मैसेज भेजा हब के ऊपर हेलो, तो वो हेलो सभी तक जाएगा, that is called broadcast. ये हब का डिफॉल्ट बिहेवियर है। उसके अलावा अगर किसी ने राकेश जी को रिप्लाई कर दिया, चाहे वो गौरव ने किया या भारती ने किया या गुरप्रीत ने किया या राजेश ने किया, जैसे ही वो रिप्लाई करेंगे फिर से ब्रॉडकास्ट होगा। तो ये सबसे पहला डिवाइस था जब हमने स्टार टोपोलॉजी के ऊपर काम करना शुरू किया था।
ब्रॉडकास्ट इसका बिहेवियर है, ठीक है, ऑलवेज ब्रॉडकास्ट करता है, इसीलिए इसको कम यूज करते हैं। आजकल तो वैसे यूज नहीं करते, लेकिन कुछ जगहों पे अभी भी यूज होता है। और मेन चीज इसके अंदर क्या है, हब के अंदर, इसके अंदर एक ही ब्रॉडकास्ट डोमेन है, एक ही इसके अंदर कोलिजन डोमेन है। एक ही ब्रॉडकास्ट डोमेन, एक ही कोलिजन डोमेन। क्या होता है ब्रॉडकास्ट डोमेन, क्या होता है कोलिजन डोमेन? ब्रॉडकास्ट डोमेन का मतलब है कि एक एरिया, ठीक है, मैं आपको ऐसे दिखा भी देता हूँ, broadcast domain versus collision domain. अच्छा, अभी आपको अभी स्क्रीन आपको व्हाइट बोर्ड ही शो हो रहा है,
यस।
चलो मैं इसके ऊपर ही दिखा देता हूँ, वरना दो दो स्क्रीन इकट्ठी शेयर नहीं कर पाऊंगा ऐसे। ओके, देखो ब्रॉडकास्ट डोमेन हो गया एक area. Area means let's say for example, अभी अभी तो मैं वर्चुअल क्लास दे रहा हूं आपको, एक तरीके से सभी को सेम मैसेज जा रहा है, हेलो भेज रहा हूं, ठीक है, मैं हेलो बोल रहा हूं आपको, सभी को सेम हेलो जा रहा है। कोलिजन का मतलब, कोलिजन डोमेन का मतलब रास्ता। हब के अंदर एक प्रॉब्लम है कि हम सभी अगर आपस में बात करेंगे तो मैं सभी को बोल दूं कि सभी बोलना स्टार्ट करो, तो वो एक ही एक ही सेशन के थ्रू, एक ही एक तरीके से एक ही मीडिया के थ्रू मेरे से बात करेंगे। कोलिजन डोमेन का मतलब हो गया एक रास्ता जो हम एक दूसरे से हमें कनेक्ट करता है, ठीक है, इसको समझना इस चीज को। तो अगर हम सारे इस टाइम पे बोलना शुरू कर दें, जैसे अभी तो मैं क्लास दे रहा हूं एक ब्रॉडकास्ट डोमेन में, सारे इकट्ठे डिबेट करना शुरू कर दें, तो वो यहाँ पे क्या होगा, कोलिजन पैदा हो जाएगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल किसी कमरे, थिएटर हॉल में जाने के लिए एक ही रास्ता हो, जाने का भी आने का भी, तो उस टाइम पे क्या होगा, जो बाहर से अंदर आने वाले यूजर्स होंगे और अंदर से बाहर जाने वाले होंगे, वो आपस में टकराना शुरू कर देंगे, ट्रैफिक हो जाएगा, ठीक है। तो ये हब की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि इसमें एक ही कोलिजन डोमेन होता है, ठीक है। तो कोलिजन डोमेन एक तरीके से रेफर करता है, जैसे कुछ network segments होते हैं सेट ऑफ devices के, जहां पे पैकेट आपस में कोलाइड करते हैं, ठीक है जी। और ब्रॉडकास्ट डोमेन का मतलब क्या होगा कि जितने भी devices हैं वो एक दूसरे को सेम तरीके की इंफॉर्मेशन भेज रहे हैं। ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए ही इन्होंने नया डिवाइस बनाया था, ब्रिज, ठीक है। ब्रिज क्यों, वैसे तो एक्टिव और पैसिव हब भी थे, अगर कोई इंटरव्यू में पूछ ले, वैसे तो यूज नहीं होगा, कोई इंटरव्यू में वैसे पूछ ले कि हब कितने की तरह के थे, तो इन्होंने एक्टिव और पैसिव हब बनाए थे। एक्टिव हब होता था जो सिग्नल को रीजनरेट करता था, वो आगे बताऊंगा रिपीटर में, ठीक है। पैसिव हब सिग्नल को रीजनरेट नहीं करता था। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, जो हब की प्रॉब्लम थी हमेशा ब्रॉडकास्ट की, इन्होंने एक डिवाइस बनाया ब्रिज। ये आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हो, मैं भी दिखा दूंगा। ये दो हब के बीच में लगता था, ये जो बीच का डिवाइस है इसको आप ब्रिज मान लो, ठीक है, और ये हब ही है। अब हब क्या होता है, मान लो एक हब के साथ आपने चार यूजर लगाए हैं, दूसरे हब के साथ आपने पांच यूजर लगाए हैं, तीसरे के साथ आपने सात यूजर लगाए हैं। अगर आप डायरेक्टली हब को जोड़ते हो तो ब्रॉडकास्ट डोमेन एक ही रहेगा, एक ही ब्रॉडकास्ट डोमेन रहेगा, ठीक है, और कोलिजन डोमेन भी एक ही रहेगा। मतलब अगर यहाँ पे अभी ये जो मैंने नेटवर्क बनाया था राकेश जी का, भारती का, गौरव का, गुरप्रीत का, अगर इनके साथ मैं बाकी के यूजर्स भी जोड़ दूं, शिवनीत, सिद्धेश्वर, सूरज, गुरजिंदर, जितने भी हैं, ठीक है, सभी को जोड़ दूं यहाँ पे, तो ये एक बार में ब्रॉडकास्ट करेंगे। लेकिन अगर मैंने इनके बीच में लगा दिया ब्रिज, ठीक है, कि ये जो पहला दूसरा हब लगा है इसके अंदर सिर्फ तीन यूजर हैं, अमित हैं, गुरजिंदर हैं और कुणाल है। और अगर ये, ये पहले वाले चार यूजर थे, इन्होंने आपस में अगर बात करनी है तो ब्रिज क्या करेगा, ये बोल देगा कि इनका ब्रॉडकास्ट डोमेन यहाँ पे अलग है, इनके पैकेट आपस में कोलाइड करेंगे, इनके पैकेट आपस में कोलाइड करेंगे। हाँ, अगर इन्होंने आपस में बात करनी है तब जाके ब्रॉडकास्ट डोमेन मतलब वो हो सकता है, आपस में ब्रॉडकास्ट कर सकता है। अदरवाइज मेरी ट्रैफिक, जो ट्रैफिक होगी वो कम हो जाएगी। तो networking के अंदर हमें ट्रैफिक भी बहुत ज्यादा रोक के चलना पड़ता है। तो कंपनीज के माइंड में आया कि अगर एक ब्रिज दो पोर्ट के साथ अलग अलग कोलिजन डोमेन बना सकता है तो क्यों ना हम मल्टी पोर्ट ब्रिज बना दें। कंपनीज आगे तरक्की के लिए सोचती हैं, जैसे अभी जापान ने टेस्टिंग शुरू करनी शुरू कर दी है लाइव devices के ऊपर सिक्स जी की, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी टाइम्स फास्टर है फाइव जी के साथ। इसी तरह उन्होंने उस टाइम पे सोचा कि हम ब्रिज की जगह मल्टी पोर्ट ब्रिज बनाते हैं। मल्टी पोर्ट ब्रिज मतलब जैसे कि ये दो पोर्ट का डिवाइस है, ठीक है, ऐसे ही बना देता हूँ, इसके साथ दो पोर्ट का डिवाइस और जोड़ दें, इसके साथ दो पोर्ट का डिवाइस और जोड़ दें, ठीक है, जितने डिवाइस साथ साथ में जोड़ते रहेंगे ताकि कोलिजन डोमेन अलग अलग हो जाए। कोलिजन डोमेन अलग अलग का मतलब कि अगर मुझे इस टाइम पे सिर्फ और सिर्फ पीयूष से बात करनी है तो पीयूष जब रिप्लाई करे तो उसका इफेक्ट बाकियों के ऊपर ना हो। तो आजकल जो डिवाइस आप यूज कर रहे हो that is called multi port bridge, उसका नाम चेंज हो चुका है, that name is switch. तो आजकल जो कंपनीज में यूज हो रहा है layer two switch, layer three switch use हो रहे हैं, ठीक है। अब स्विच क्या चीज है? Switch is same as hub. Switch हमारा सेम हब की तरह काम करता है, पहली बार ब्रॉडकास्ट करता है, आफ्टर that यूनिकास्ट करता है, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको एक छोटा सा आइडिया देके प्रैक्टिकल दिखाना चाहता हूँ, डिफरेंस बताने के लिए थोड़ा सा। तो मैंने आपको एक स्क्रीन शेयर करता हूँ यहाँ पे। अगर ये देखो, ये सॉफ्टवेयर है, और अभी अभी ध्यान मत देना इस सॉफ्टवेयर पे, this is Cisco Packet Tracer, ठीक है। तो अभी सिर्फ इतना जान लो कि ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, इसके अंदर devices होते हैं, ये सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ। अभी सिर्फ हब और स्विच की बात करेंगे। तो मैंने एक ले लिए यहाँ पे स्विच, और एक आपको दिखाने के लिए मैं यहाँ पे हब ले लेता हूँ। देखने में हब ऐसा होता है, ठीक है, जूम करके दिखा रहा हूँ। और स्विच देखने में ऐसे होते हैं, ठीक है। तो ये उनतीस साठ स्विच है। तो मैं सिर्फ एक काम करता हूँ, यहाँ पे यूजर्स लगा देता हूँ, एक दो तीन चार, चार यूजर हैं। इन चारों यूजर को कोई आईपी देना है। अभी आईपी मैंने पढ़ाया नहीं है, अगले सेशंस के अंदर पढ़ाना है। अभी सिर्फ ये समझ लो कि आईपी एक लॉजिकल एड्रेस है। तो मैंने केबल लगा दी, केबल कैसे लगानी है कैसे नहीं लगानी है सारा कुछ बाद में। तो ये पहला जो पीसी है ये अमित जी का पीसी है, ठीक है। उसके बाद में दूसरा पीसी है ये गौरव का पीसी है। चार यूजर कोई भी रेंडमली उठा लिए जो मुझे दिख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद में ये फॉर एग्जांपल सिद्धेश्वर जी का पीसी है। इनको मैंने अपनी मर्जी से डेस्कटॉप में जाके आईपी दे दी है। अभी आईपी या क्या होते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे, जो जॉब कर रहे हैं ऑलरेडी उनको पता है, ठीक है। थोड़ा सा आइडिया आपको है ही है। तो टेन जीरो जीरो टू दे दिया, ठीक है। गुरप्रीत को टेन जीरो जीरो थ्री दे दिया। ये भी हम बिल्कुल जीरो से बात करेंगे, आईपी कैसे बना, आजकल आईपीवी सिक्स क्यों यूज हो रहा है, और आईपीवी फोर के अंदर क्या क्या ड्रॉबैक्स थे, क्या क्या दिक्कत थी, ठीक है। तो करेंगे हम डिस्कस इसके बारे में। अब मैं सिर्फ आपको हब के बारे में बताना चाहता हूं। मैंने बोला था कि हब करता है जी हमेशा ब्रॉडकास्ट। तो अगर मैं अमित को बोलूं कि अमित आप सिद्धेश्वर जी को एक मैसेज भेजना, समझना, जैसे ही वो मैसेज हब के पास जाएगा, हब को पता ही नहीं है सिद्धेश्वर जी का मैसेज, घर का एड्रेस ही नहीं पता, तो क्या करेगा हब, सभी को मैसेज भेजेगा, गौरव को भी, गुरप्रीत को भी, सिड को भी। और देखो गौरव और गुरप्रीत ने बोला ये मैसेज हमारे लिए नहीं है, तो सिद्धेश्वर जी ने रिप्लाई किया हब को, और हब ने दोबारा ब्रॉडकास्ट कर दिया। तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है, जितने यूजर बढ़ते रहेंगे ये तो ब्रॉडकास्ट ही करता रहेगा। देखो मेरे को बेनिफिट है जूम क्लास में ब्रॉडकास्ट करने से, चाहे आप यहाँ पे बीस स्टूडेंट आ जाओ, चाहे आप यहाँ पे पचास स्टूडेंट आ जाओ, ठीक है। पचास के पचास स्टूडेंट्स भी होंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी यहाँ पे, है ना। पचास स्टूडेंट्स के लिए मुझे दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन मशीन को दिक्कत तो आएगी ना। अब मैंने यहाँ से हब को हटा दिया, लो जी मैंने हब की जगह लगा दिया स्विच। तो ये सबसे पहला बेसिक्स। अब मैंने स्विच के बारे में आपको कुछ बताया था कि स्विच एक ऐसा डिवाइस है जो हब की तरह काम करता है, ठीक है।
अब यहाँ पे दोबारा सिमुलेशन ऑन करते हैं। मैंने बताया था स्विच फ़र्स्ट टाइम ब्रॉडकास्ट करता है। दोबारा अमित जी ने मैसेज किया सिद्धार्थ सिद्धेश्वर जी को। स्विच फ़र्स्ट टाइम करेगा ब्रॉडकास्ट, ठीक है? ये स्विच का बिहेवियर है। एक सेकेंड, सिमुलेशन कहाँ गई? दोबारा मैसेज करते हैं। यहाँ से यहाँ को मैंने मैसेज किया, ये देखो ब्रॉडकास्ट कर दिया पहली बार। गौरव और गुरप्रीत ने मना कर दिया कि ये मैसेज हमारे लिए नहीं है। सिद्धेश्वर जी ने मैसेज दोबारा भेजा, लेकिन वो अमित को अकेले को गया है। टेक्निकलिटी समझो इस चीज की। दोबारा अमित जी मैसेज करेंगे सिद्धेश्वर को तो वो वन टू वन ही जाएगा। One to one, one to one का मतलब एक बंदा एक बंदे को ही मैसेज भेजेगा, बाकी दो यूजर को डिस्टर्बेंस नहीं होगी। अब ये हुआ क्यों? अब टेक्निकल में चलते हैं थोड़ा सा।
हाँ, सर जो स्विच तो जो स्विच होता है जो पहली बार ब्रॉडकास्ट करता है तो वो तो आईपी एड्रेस उसके देखता है ना तो मैक एड्रेस देखता है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, वही वही उसी की बात करने के लिए आ रहा हूँ। जब पहली बार स्विच करता है, आईपी एड्रेस हमारी लेयर थ्री एड्रेस काउंट होता है। जो मैक एड्रेस की आपने बात की है, बाकियों को भी बताता हूँ मैक एड्रेस क्या होता है। मैक एड्रेस हमारे जो हमारा स्विच होता है ना, उसके साथ जो पोर्ट लगे होते हैं वो लर्न करते हैं पीसी का। मैक एड्रेस भी हमारी ही एक यूनिक आइडेंटिटी है कंप्यूटर की, उसके बारे में ही बताने जा रहा हूँ। आईपी एड्रेस जो है that is a logical address, इसको मैं बदल सकता हूँ, ठीक है। लेकिन मैक एड्रेस जो किसी डिवाइस का है उसको मैं बदल नहीं सकता, ठीक है। मैक एड्रेस हमारा मीडिया एक्सेस कंट्रोल है। बाकी हाँ, अगर वर्चुअली मैक एड्रेस चेंज करना है, जैसे मैं साइबर सिक्योरिटी के अंदर भी काम करता हूँ, एथिकल हैकिंग के क्लासेस भी प्रोवाइड करता हूँ, उसमें हम एक वर्चुअल मैक क्रिएट करके मैक एड्रेस भी बदलते हैं, मैक चेंज भी करते हैं, मैक चेंजर्स भी यूज करते हैं। लेकिन एक बर्न इन एड्रेस होता है स्विच के अंदर, वो कभी चेंज नहीं होता, मीडिया एक्सेस कंट्रोल जिसको आप बोलते हो फिजिकल आइडेंटिटी, वो नहीं आपकी चेंज होगी। तो मैक एड्रेस क्या होता है एक कंप्यूटर का? मीडिया एक्सेस कंट्रोल 48 बिट का एक हेक्साडेसिमल एड्रेस होता है, जिसको हम फिजिकल एड्रेस बोलते हैं। ये भी इंटरव्यू क्वेश्चन है, व्हाट इज मैक एड्रेस, ठीक है जी। तो ये भी है। तो मैक एड्रेस 48 बिट का होता है, ठीक है। 48 बिट का जो मैक एड्रेस है ये हर एक कंप्यूटर के अंदर, हर एक मोबाइल के अंदर, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस आपस में बात करते हैं उनके साथ ऑलरेडी उनके अंदर इनबिल्ट होता है, ठीक है। तो स्विच के पास ये बेनिफिट है कि जब स्विच किसी भी पीसी से जुड़ता है, पहली बार ब्रॉडकास्ट वो करता इसीलिए पहली बार वो ब्रॉडकास्ट इसलिए करता है ताकि उसका मैक एड्रेस जान जाए। जैसे मुझे आप सभी के जैसे फॉर एग्जांपल नाम ना पता हो, मुझे किसी का नाम नहीं पता है ना, तो मैं क्लास के अंदर यही बोलूँगा ना, फॉर एग्जाम्पल मुझे नहीं पता कि आज क्लास के अंदर फॉर एग्जाम्पल भारती कौन है ना, मैं बोलूँगा आ, ये ये भारती कौन है यहाँ पे, तो भारती मुझे रिप्लाई करेगी कि हाँ जी मैं भारती हूँ। अब मुझे पता चल गया है, मेरे पास मेरी मेमोरी के अंदर ये स्टोर हो चुका है कि ये भारती है, ठीक है। तो उसके बाद मैं क्लास में दोबारा आके नहीं पूछूँगा कि ये भारती कौन है, ठीक है, क्योंकि मेरे पास स्टोर हो चुका है कि भारती कौन है, समझ रहे हो, मेमोरी। इसीलिए और आईपी एड्रेस को आप ये समझ लो कि आपके रोल नंबर, जैसे कॉलेजेस में पढ़ते हो तो रोल नंबर की तरह काम करते हैं, एक क्लास के बाद दूसरी क्लास में जाके रोल नंबर बदल जाता है, लेकिन आपका नाम और आपकी आइडेंटिटी सेम रहती है। तो मैक एड्रेस को इस तरीके से समझ लो। तो मैक एड्रेस स्विच लर्न करता है, ये बेसिक समझना बहुत जरूरी है। जब एक बार स्विच के पास मैक आ गया, उसके बाद वो करता है यूनिकास्ट। तो यूनिकास्ट के साथ स्विच की स्पीड बढ़ जाती है, इसीलिए आजकल हब की जगह हम स्विच यूज करते हैं। और स्विच के अंदर ब्रॉडकास्ट डोमेन तो एक ही होता है, लेकिन मैनी कोलिजन डोमेन होते हैं। अब मैनी कोलिजन डोमेन का मतलब समझते हैं, ठीक है जी। Many collision domain, many collision domain का मतलब है कि मैं सभी के साथ मैसेज कर रहा हूँ, हेलो भेज रहा हूँ। मान लो आप में से किसी ने मेरे से कोई क्वेश्चन पूछना है, तो आप मेरे से वन टू वन बात कर सकते हो, आप आपस में भी वन टू वन बात कर सकते हो। तो this is the benefit of switch, that's why आजकल स्विच ज्यादा यूज हो रहे हैं, ठीक है। समझ में आया थोड़ा सा स्विच कैसे यूज हो रहे हैं। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं।
Yes sir.
अब कंपनीज के अंदर इंटरव्यूज क्वेश्चन होते हैं, what are the types of switch, ठीक है, टाइप्स ऑफ स्विच कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे टाइप्स ऑफ स्विच की बात की जाए तो एक होते हैं मैनेजेबल, ठीक है, एक होते हैं हमारे अनमैनेजेबल, ठीक है। स्पेलिंग देख लेना, कुछ गलत दिखा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। अनमैनेजेबल, ठीक है। मैनेजेबल स्विच और अनमैनेजेबल स्विच में डिफरेंस क्या है? अरे ये कौन कर रहा है? मैनेजेबल, मैनेजेबल स्विच क्या है? ठीक है, जिस स्विच को आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो, manageable switch that can be configured. Unmanageable switch जिसको कॉन्फ़िगर नहीं कर सकते, जस्ट आप शेयरिंग के लिए यूज कर सकते हो और इंटरनेट चलाने के लिए यूज कर सकते हो। गेम खेलनी है घर पे बैठ के, पुराने टाइम पे भी थे, अभी भी गेमर्स हैं, लेकिन वो क्लाउड के ऊपर गेम्स खेलते हैं। अगर आप आज से दस साल पहले चले जाओ तो हम केबल लगा के भी गेम खेलते थे, नीड फॉर स्पीड भी खेलनी होती थी, केबल लगाई, LAN केबल लगाई, कनेक्ट किया, उसके साथ भी गेम खेल सकते थे, ठीक है। अनमैनेजेबल स्विच का मतलब है सिर्फ और सिर्फ शेयरिंग। मैनेजेबल स्विच जिसके ऊपर आप लेयर टू प्रैक्टिकल्स भी कर सकते हो, ठीक है। लेयर टू प्रैक्टिकल्स का मतलब क्या है?
अगर आपने स्विच के ऊपर कुछ कोडिंग करनी है, स्विच के ऊपर कुछ प्रैक्टिकल्स करने हैं, वो दैट इज मैनेजेबल। और मैनेजेबल स्विच की निशानी क्या होती है कि मैनेजेबल स्विच के अंदर होता है जी कंसोल पोर्ट। तो कंसोल पोर्ट जिस स्विच में होगा दैट इज मैनेजेबल। बाकी इसके बाद और भी टाइप्स आते हैं स्विच के, सिंगल लेयर स्विच और multi layer switch. Single layer switch होता है मेरे एल टू स्विच, और एल टू स्विच के बारे में अभी जब हम प्रैक्टिकल करेंगे और जानेंगे। और एक होते हैं एल थ्री स्विच, ठीक है, एल थ्री स्विच होते हैं हमारे मल्टी लेयर स्विच। तो मल्टी लेयर स्विच को आप राउटर भी बना सकते हो, तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो दिस इज ऑल अबाउट आपका स्विच, ठीक है। अब अगले जो हमारे फर्दर devices हैं दैट इज कॉल्ड, सबसे इंपॉर्टेंट जो आपने नेटवर्क में यूज करना है, राउटर। तो राउटर हमारा एक ऐसा डिवाइस है जो कि रूट प्रोवाइड करता है, which is use to define the route. For example, आपने अपने घर से किसी लोकेशन पे जाना है तो आप गूगल मैप का यूज करते हो तो वो आपको रास्ता दिखाता है। सिमिलरली इंटरनेट के अंदर भी बहुत सारी लोकेशंस हैं, तो ये भी आपको रूट प्रोवाइड करता है, तो इसको भी आपने कॉन्फ़िगर करना है। इसके अंदर पोर्ट्स होते हैं, इसके अंदर भी कॉन्फ़िगर करने के लिए कंसोल पोर्ट होता है, इसके अंदर मॉडम कनेक्टिविटी के लिए ऑक्सिलरी पोर्ट होता है, ठीक है। इसके अंदर LAN केबल कनेक्ट करने के लिए ईथरनेट पोर्ट होता है। इसके अंदर राउटर टू राउटर जोड़ने के लिए सीरियल पोर्ट लगाते हैं। बाकी आजकल के राउटर में आप फाइबर पोर्ट्स भी ऐड कर सकते हो स्टैकिंग करने के, उसको स्टैकिंग बोलते हैं, स्टैक करना उसके अंदर, तो वो वाली चीजें भी इसके अंदर आप कर सकते हो। तो जब अपडेटेड Cisco Packet Tracer हम करेंगे उसके अंदर ये चीजें डिस्कस करेंगे हम। उसके अलावा अगला डिवाइस हमारे पास है मॉडम। तो ये तो आपने सुना ही होगा, मॉडम, मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन, कभी जब स्टडी की होगी तो उसके अंदर। मॉडम का काम सिर्फ इतना है, जो भी हमारे पास सिग्नल आते हैं, सिग्नल्स, क्योंकि जो भी हमारा डेटा ट्रेवल्स करता है उसके अंदर सिग्नलिंग होती है। तो सिग्नल दो तरह के होते हैं, that is called analogue signal and digital signal. तो मॉडम का असली काम डिजिटल सिग्नल टू एनालॉग और एनालॉग टू डिजिटल करना है, तो ये मॉडम का काम है, ठीक है। कई लोग मॉडम और रिपीटर में ना कंफ्यूज हो जाते हैं, मतलब इंटरव्यूज टाइम या फिर जब मैं भी क्वेश्चंस वगैरह करता हूँ, मॉडम और रिपीटर में डिफरेंस सिर्फ ये है, ठीक है। मॉडम का मतलब है, सूरज का मैसेज है सर एल थ्री और एल टू स्विच में मेन डिफरेंस बताता हूँ। वैसे ये अगले आ, उसके अंदर आएगा, सूरज टॉपिक के अंदर आएगा एल थ्री और एल टू का, तो उसके अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी नेटवर्क डिवाइस बता रहा हूँ। मॉडम और रिपीटर की बात चल रही थी। रिपीटर सिर्फ सिग्नल को रीजनरेट करने के लिए यूज होता है, मॉडम सिग्नल को कन्वर्ट करने के लिए यूज होता है, repeater is use to regenerate the signal, ठीक है।
रीजनरेट द सिग्नल का मतलब क्या है? <clears throat> जैसे फॉर एग्जांपल आपने इलेक्ट्रिसिटी, चलो इलेक्ट्रिसिटी छोड़ो, इलेक्ट्रिसिटी के लिए भी यूज होता है। जब हम कोई भी डेटा ट्रांसमिशन करते हैं किसी केबल के थ्रू, ठीक है, <clears throat> जैसे केबल तार के नेटवर्क आते थे पहले, मैंने पुरानी वीडियोस में भी बताया, पहले हमारे पास डी टू एच कनेक्शंस नहीं होते थे, केबल तार होते। तो केबल तार टीवी के साथ जब हम किसी घरों के अंदर टेलीविजन के लिए नेटवर्क पहुंचाते हैं ना, तो हमारी वायर का जो डिफॉल्ट बिहेवियर है उसके अंदर से सिग्नल ट्रैवल करता है। लेकिन अगर आप ग्राफ की फॉर्म में समझोगे, टेक्निकल फॉर्म में समझोगे, तो सिग्नल एक टाइम पे जाके डिक्रीज होना शुरू होता है। उस सिग्नल को बूस्ट करने के लिए हम जो डिवाइस यूज करते हैं दैट इज कॉल्ड रिपीटर, उसको बूस्टर भी बोला जाता है, ठीक है। तो वो ऐसे डिवाइस है, आपने ब्लैक ब्लैक जब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर बहुत सारे घरों में इंटरनेट प्रोवाइड करते हैं तब ये यूज भी होता है, वो ब्लैक ब्लैक सर।
सर मुझसे क्वेश्चन पूछा था,
हाँ जी गौरव
मुझे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा था कि जो रिपीटर है वो रिपीट तो करता है सिग्नल को, बट कितनी अ, मीटर के बाद,
जी जी, अ, जो रिपीटर ये मतलब कितने मीटर, किस हिसाब से, मीटर के हिसाब से कितने टाइम के बाद,
मतलब कि जब, मतलब कि कितने, मतलब कि सौ मीटर के बाद, दो सौ मीटर के बाद, मतलब कब डाउन होना शुरू होता है नेटवर्क।
वो आपके सिग्नल की उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कितना सिग्नल उसके अंदर ट्रांसमिट किया हुआ है। मतलब ये टेलीकॉम के अंदर होते हैं, उसको आप माप भी सकते हैं जो डिवाइस आता है। मतलब ऐसे एग्जैक्ट आंसर तो नहीं मैं दे सकता अभी, टू बी ऑनेस्ट, कि हाँ कितने मीटर के बाद एग्जैक्ट करता है, दैट इज डिपेंड ऑन आपका बैंडविड्थ के हिसाब से और कितनी दूर जाके वो सिग्नल वीक पड़ता है, तो वो डिवाइस ही उस हिसाब से लगाते हैं, ठीक है।
सर हमारे पास सौ मीटर के पास होता था। सर सर मैंने इसमें
हाँ जी, हाँ जी,
सर सिर
प्रैक्टिकल वर्क किया हुआ था मतलब की कंपनी में नेट प्लस में। ये जब हाँ ये सौ मीटर के पास ही होता था, सौ मीटर की वायर के पास रिपीटर लगाते थे सिग्नल को बूस्ट करने के लिए।
बिल्कुल, हाँ मुझे याद है। वेरी गुड, चलो गौरव आपको आंसर मिल गया, हमारे पास ऐसे हैं। टू बी ऑनेस्ट मैंने,
जो नेट प्लस में का नेट प्लस में यूज करते थे हम सौ मीटर के बाद ही करते थे सर।
वेरी गुड, चलो ये भी एक अच्छा आंसर है, नॉलेज मिल जाती है जब जॉब होते हैं।
हाँ जी।
मैंने कभी ऐसे रिपीटर नहीं लगाया, मैं सिर्फ राउटर और Switches के ऊपर कॉन्फ़िगरेशन करता हूँ। एग्जैक्ट मीटर के लिए आपको गुरप्रीत जी ने बता दिया, सौ मीटर के बाद ये यूज होता है, तो इसका आंसर आपका हंड्रेड मीटर ही बना है ना, क्योंकि मैंने आईएसपी कंपनी में ऐसे लेयर वन लेवल पे काम ही नहीं किया, ठीक है। उसके बाद अच्छी बात है, और हमारे पास एक डिवाइस है केबल, ठीक है। केबल को, केबल वाली वीडियोस हम अलग से रिकॉर्ड करेंगे क्योंकि उसमें स्ट्रेट केबल, क्रॉस केबल और उसके अंदर रोल ओवर केबल भी बनती है, ठीक है। केबल के अंदर कल मैंने आपको इंटरनेट के बारे में बताया था, आई थिंक मैंने वो वीडियो अभी अपलोड नहीं की है, एक लेक्चर मैंने अभी अपलोड नहीं किया है, तो वो भी मैं अपलोड कर दूंगा। उसमें फाइबर केबल के बारे में बताया था कि फाइबर केबल की जो स्पीड है वो कितने लेवल तक जा सकती है, ठीक है, तो वो भी आपके लिए टास्क है जब हम केबल के बारे में बात करेंगे। आपने स्पीड के बारे में पढ़ के आना है, कितने स्पीड तक मैक्सिमम फाइबर केबल अपना डेटा ट्रांसफर कर सकती है, स्ट्रेट और क्रॉस केबल का डिफरेंस क्या है, बाकी प्रैक्टिकल मैं उसके अंदर आपको बताऊंगा। ठीक है, कोई ऐसा डिवाइस जो हमने डिस्कस ना किया हो, गेटवे। गेटवे क्या होता है जी? गेटवे होता है हमारा exit point of any network. Gateway, मैंने कल एक क्वेश्चन पूछा था ना LAN एंड WAN, तो LAN एंड WAN के अंदर एक चीज थी कि जब हम अपने LAN को राउटर से कनेक्ट करते हैं और बाहर जाने का रास्ता देखते हैं, जैसे अपने घरों से आपका बाहर जाने का रास्ता है, जो हमारा हमारे नेटवर्क को छोड़ के एग्जिट पॉइंट होता है ना, उसको बोलते हैं गेटवे। अब सॉफ्टवेयर में आपने गेटवे कहाँ देखना है, जब आप वाईफाई के थ्रू अपने इंटरनेट को, सॉरी अपने डिवाइसेस को जोड़ते हो, अपने पीसी को, अपने लैपटॉप को या अपने मोबाइल को जोड़ते हो, तो हर एक जितने भी घर के अंदर यूजर्स हैं, मान लो पांच यूजर हैं, दस यूजर हैं, उनको एक रेंज का आईपी एड्रेस मिलता है। उसी आईपी एड्रेस की रेंज में से एक कॉमन आईपी एड्रेस होता है जो सभी के साथ सेम होता है, दैट इज कॉल्ड गेटवे। जो वाईफाई राउटर का आपका LAN एड्रेस होता है, उसको बोलते हैं गेटवे। लेकिन कुछ जगह पे जब ज्यादा बड़ा ट्रैफिक हो जाता है तो हम खुद से गेटवे लगाते भी हैं, तो ये हार्डवेयर गेटवे है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो ये जो सारे थे हमारे, these are called network devices. ठीक है, अभी Network Devices के बाद जो केबल वाला लेक्चर है वो हमने करना है इसके बाद। ठीक है, तो डिस्कस करेंगे उसको बाद में। इसको रिकॉर्डिंग को मैं पॉज कर देता हूँ ताकि ज्यादा बड़ी वीडियो ना बन जाए।